हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके हमारे इस नए लेक्चर में। और बच्चों आज हम आपको बताने वाले हैं Pn Junction Diode के Characterestic Graph के बारे में। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है Class 12th के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए, और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है Bsc 1st Year के लिए भी। सो दोस्तों आपको इसको ध्यान से सुनना है क्योंकि आपको ये बीएससी अगर आप करने वाले हैं तो उसमें भी आपको ये काम आने वाला है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और हम आपको बताते हैं कि Pn Junction Diode का Characterestic Graph कैसा बनता है और उस ग्राफ की पूरी डिटेल हम आपको देने वाले हैं और उससे क्वेश्चन क्या-क्या बनते हैं उसको भी हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए और हम आपको पहले कुछ बातें बताते हैं और उसके बाद ग्राफ बनाकर आपको समझाते हैं। तो बच्चों पहले हम आपको बता दें कि जो Pn Junction Diode का Characterestic Graph है ये दो चीज़ों पर निर्भर है। पहला फॉरवर्ड बायसिंग और दूसरा रिवर्स बायसिंग। हमने आपको बताया था कि फॉरवर्ड बायसिंग में जो करंट फ्लो होती है वो जो फॉरवर्ड बायसिंग में फॉरवर्ड बायसिंग जो होती है इसमें जो करंट फ्लो होती है, करंट करंट फ्लो होती है जो वो किसके कारण होती है? मेजॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण। किसके कारण? मेजॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण करंट फ्लो होती है। और जो रिवर्स बायसिंग में होती है, रिवर्स बायसिंग में जो करंट फ्लो होती है वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण होती है। तो आप लोग जानते हैं कि मेजॉरिटी के कारण जो करंट फ्लो होगी वो बहुत ज़्यादा होगी, जबकि माइनॉरिटी के कारण जो करंट फ्लो होगी वो नाम मात्र की होगी, जिसका हम यूज नहीं कर सकते। ठीक, इतनी बात अगर आपको समझ में आई तो आगे बढ़िए। तो जो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर होते हैं वो थोड़ी सी जो पोटेंशियल होती है, आप लोग जानते होंगे कि फॉरवर्ड बायसिंग का हम फिगर बनाते हैं, ये आप लोग देख सकते हैं कि फॉरवर्ड बायसिंग में होता क्या है कि ये अग्र अभिनत में लगा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं फॉरवर्ड बायसिंग में। ठीक, अब इसमें होगा क्या कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड इस बैटरी के कारण प्रोड्यूस होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड इस बैटरी के कारण उत्पन्न होगा, जिसका डायरेक्शन प्लस से माइनस यानी कि इस दिशा में हो जाएगा। अब एक इलेक्ट्रिक फील्ड इसके जो इसमें प्लस और माइनस आवेश हैं इसके कारण उत्पन्न होगा, जिसका डायरेक्शन ये होगा, होगा कि नहीं? तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, बैरियर पोटेंशियल, बैरियर पोटेंशियल। अब हमको जो इससे वोल्टेज लगाना होगा वो इससे ज़्यादा लगाना होगा तभी करंट फ्लो होगा। क्यों? क्योंकि बैरियर पोटेंशियल जो है उसको उसके जितना अगर हम वोल्ट लगाएंगे तो दोनों मिलकर कैंसिल हो जाएंगे। ठीक, जब हम इससे ज़्यादा लगाएंगे कुछ ना कुछ परिमाण हमारा बचेगा और उसी परिमाण से, उसी फोर्स से हमारे इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट होंगे और मूव करने लगेंगे। इतनी बात समझ में आई? मतलब फॉरवर्ड बायसिंग में होता क्या है कि एक निश्चित वैल्यू होती है जिसके ऊपर हम जब पोटेंशियल यानी कि वोल्टेज लगाते हैं, बढ़ाते हैं, तो हमारा करंट फ्लो होने लगता है। इतनी बात समझ में आई? मतलब कि जब इस ई आई को, इस ई आई से मतलब वी आई से जब हम जैसे ही ज़्यादा करंट बढ़ाएंगे वैसे ही करंट हमारा फ्लो होना शुरू हो जाएगा। इतनी बात समझ में आई? अब हम आपको ग्राफ दिखाते हैं। अब ये जो आप ग्राफ देख रहे हैं इसमें आप देख कर समझिए कि ये हमारा जो है, ये जो है हमारा, ये फॉरवर्ड के लिए है और ये रिवर्स के लिए है। ठीक, जब हम फॉरवर्ड वोल्टेज बढ़ाते हैं, फॉरवर्ड वोल्टेज धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं, तो एक ऐसा समय आता है कि इसी पर जो है हमारा करंट फ्लो होने लगता है। यहाँ तक देखिए आप, करंट का मान बिल्कुल जीरो के लगभग है। ये हमने थोड़ा उठा भले दिया है लेकिन ये ऐसे जाता है, ऐसे। ठीक, तो ये फॉरवर्ड वोल्टेज जब बढ़ाते हैं हम, तो एक निश्चित वोल्टेज के बाद जैसे हम बढ़ाते हैं वैसे ही करंट फ्लो होने लगता है, आई का मान बढ़ने लगता है। ठीक, अब इसी तरीके से रिवर्स के लिए, रिवर्स के लिए हम पीछे से ग्राफ बनाएंगे, वो आपको हम अभी दिखाते हैं। रिवर्स में आप लोग जानते होंगे क्या होता है। रिवर्स में हमने आपको बताया था, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देखिए, क्योंकि अगर बिना उसको देखे आपकी ये समझ में आई नहीं, क्योंकि ये जो चैप्टर है Semiconductor, ये इसकी एक कड़ी से कड़ी जुड़ी होती है। अगर आप कोई भी कड़ी छोड़ देंगे तो आपके वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो रिवर्स बायस में हमने आपको बताया था कि जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, एक्सटर्नल मतलब बाह्य इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो आंतरिक इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में होता है। ठीक, इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, लेकिन उसमें जो करंट फ्लो होता है वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर के कारण होता है, जो कि बहुत ही कम संख्या में होते हैं। ठीक, तो उसके कारण उसमें करंट जो है वो फ्लो होती ही नहीं है, शुरू में करंट फ्लो होती ही नहीं है उसमें। तो उसका ग्राफ कैसे बनेगा? आप पोटेंशियल बढ़ाते जाइए, बढ़ाते जाइए, लेकिन करंट फ्लो होगा ही नहीं, क्योंकि मूव करने वाले इलेक्ट्रॉन्स और होल्स जो हैं वो बहुत कम संख्या में हैं, तो जिसके कारण वहाँ पर करंट फ्लो होती ही नहीं है। अब आप लोग ये ग्राफ देखिए, इसमें हुआ क्या है कि हम वोल्टेज, रिवर्स वोल्टेज बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, करंट फ्लो हो ही नहीं रहा है। लेकिन एक ऐसा समय आया कि जब हम यहाँ इतना वोल्टेज बढ़ा दिए कि करंट बहुत तेज़ी से फ्लो होने लगा, इस फॉरवर्ड से भी तेज़ी से करंट फ्लो होने लगा। ऐसा कैसे हुआ? मतलब हम वोल्टेज बढ़ाते गए, बढ़ाते गए, करंट फ्लो नहीं हो रहा है। ठीक है, अब करंट का मान नहीं बढ़ रहा है, वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, करंट का मान नहीं बढ़ रहा है। लेकिन एक ऐसा समय आया कि जब हमने वोल्टेज को बढ़ाया तो करंट एकाएक बहुत तेजी से बढ़ने लगा, एकाएक बहुत तेजी से बढ़ने लगा। ऐसा कैसे हुआ आपको हम समझाते हैं।
आप लोग ये फिगर देखिए, इसको उत्क्रम अभिनति में जोड़ा गया है, Pn Junction Diode को उत्क्रम अभिनति में जोड़ा गया है। अब आप लोग देखिए यहाँ पर ये जो है हमारा क्या है, ये हमारा है बैरियर पोटेंशियल, बैरियर पोटेंशियल, ठीक, ये हमारा बैरियर पोटेंशियल है और इस इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन ये है और इस इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन भी यही होगा, प्लस से माइनस, प्लस से माइनस इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होगा। अब इसमें देखिए मेजॉरिटी चार्ज कैरियर जो हैं वो क्या है, होल्स, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ मात्रा में इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं जो कि यहाँ पर दिखाया नहीं गया है। और इसमें इसमें मेजॉरिटी चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन कुछ होल्स भी होते हैं जिनको इसमें दिखाया नहीं गया है। अब इसमें जो करंट फ्लो होती है, यहाँ पर प्लस है तो प्लस वाला इसको रिपल्स करेगा, इसको धकेलेगा तो ये मूव करने लगेंगे, माइनस वाला इसको धकेलेगा इलेक्ट्रॉन को तो ये मूव करने लगेंगे। चूंकि इनकी संख्या बहुत कम है इसलिए करंट इसमें बहुत कम मात्रा में फ्लो होगी, इसलिए इसमें जो करंट होती है वो बहुत मात्रा में, बहुत कम मात्रा में फ्लो होती है। अब बात करते हैं पोटेंशियल बढ़ाने पर। जब हम यहाँ से बैटरी का पोटेंशियल बढ़ाते हैं, लगातार बढ़ाते जाते हैं, तो ये मूव कर, इसको ढकेलता रहता है, धकेलता रहता है, धकेलता रहता है। लेकिन एक ऐसा समय आता है कि यहाँ पर जो परमाणु रहते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन के साथ जो परमाणु रहते हैं, उनके बाउंडेड इलेक्ट्रॉन्स, उनके बाउंडेड होल्स जो होते हैं, बाउंडेड होल्स जो होते हैं वो भी मूव करने लगते हैं। जैसे यहाँ पर मान लो कि जो इलेक्ट्रॉन्स, ये तो फ्री इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ये तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन जो परमाणु में इलेक्ट्रॉन बंधे रहते हैं उन पर उन इतना फोर्स बढ़ जाता है कि वो भी मूव करने के लिए मजबूर हो जाते हैं और सभी जो है एकाएक मूव करने लगते हैं सारे इलेक्ट्रॉन्स, जिसके कारण उसमें जो होती है करंट बहुत भारी मात्रा में फ्लो होने लगती है। ठीक दोस्तों, उत्क्रम अभिनति में करंट बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लो होने लगती है। यही कारण होता है कि उत्क्रम अभिनति में जब हम वोल्टेज को बढ़ाते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं, तो एक समय ऐसा आता है कि हम जैसे ही थोड़ा वोल्टेज बढ़ाए वैसे ही करंट बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लो होने लगती है। ठीक दोस्तों, तो आशा करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा और आपको एक बार हम ग्राफ फिर से दिखाते हैं। आप लोग ये देख सकते हैं ग्राफ, वोल्टेज बढ़ाते गए बढ़ाते गए तो एक समय ऐसा आता है कि ये करंट बहुत तेज़ी से फ्लो होने लगता है। अब हम कुछ फैक्ट की बात करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट की बात करते हैं। तो अगर ये जर्मेनियम होगा, जर्मेनियम के लिए बैरियर वोल्टेज जो होता है वो होता है 0.3 वोल्ट। ठीक, जर्मेनियम के लिए 0.3 वोल्ट, और ये लगभग 10 वोल्ट होता है, ये लगभग टेन वोल्ट होता है रिवर्स वोल्टेज, जिससे ज़्यादा हम जैसे बढ़ाते हैं वैसे करंट बहुत तेज़ी से फ्लो होने लगती है। तो आशा करते हैं कि आपको Pn Junction Diode का Characterestic Graph जो है वो समझ में आया होगा। इससे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बनते हैं। सो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आप लोगों के लिए। सो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आपको इसी प्रकार से रिलेटेड, इसी एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोज़ लगातार आपको मिलती रहे। तो चलिए आज के इस वीडियो को समाप्त करते हैं और आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।